सभी नए व्यूअर्स से अनुरोध है कि वे कृपया Jaipur Dialogues को सब्सक्राइब करें और जो पुराने व्यूअर्स हैं और उन्होंने सब्सक्राइब नहीं किया है वो भी सब्सक्राइब करें और अपने मित्रगणों को, अपने जान पहचान वालों को भी Jaipur Dialogues का कंटेंट रिकमेंड करें और सब्सक्राइब करावें। नमस्ते, मैं हूं संजय दीक्षित और आप देख रहे हैं The Jaipur Dialogues. आप देख रहे हैं कि किस प्रकार से एक बिल्कुल जिसको कहते हैं झुंझलाहट या डेस्परेशन जिसको अंग्रेजी में बोलते हैं, उसकी स्थिति आती जा रही है विपक्ष में और अब वो कुछ भी करने पर आमादा है। भाई ये कुछ भी करने पर आमादा क्यों है, जबकि आप जान रहे हैं कि ये स्वयं क्लेम कर रहे हैं कि भाई पहले दो फेज़ में इन्होंने बढ़त बना ली है। तो अगर इन्होंने पहले दो फेज़ में बढ़त बना ली है तो इनको तो थोड़ा निश्चिंत होकर चलना चाहिए। लेकिन आपको ध्यान है ना, मोदी जी ने अभी क्या कहा था जब वो रेफ़र कर रहे थे, याद दिला रहे थे आपको कि किस प्रकार से वो मोहब्बत की दुकान जो है इस समय डीप फेक वीडियो चला के, डीप फेक वीडियो, वीडियो बना के और पूरी तरह से देश में आग लगाना चाहती है। तब उन्होंने कहा था कि अभी तो एक महीना बाकी है, एक महीने में ये पता नहीं क्या-क्या करेंगे और इस एक महीने में क्या-क्या करेंगे। जिस दिन उन्होंने कहा उसके सेम दिन तो वोट जिहाद की कॉल आ गई। जी हाँ, वोट जिहाद होगा। अब अब वोट जिहाद की कॉल आ गई। वोट जिहाद कैसे करेंगे, क्या करेंगे, इसका जो एक्सप्लेनेशन है वो बाकी है। लेकिन जो कि वोट जिहाद की कॉल जो थी वो फर्रुखाबाद में दी गई, जो कि योगी महाराज के कार्यक्षेत्र में आता है। तो भाई एफआईआर तो होनी ही थी। और साथ में सलमान खुर्शीद साहब जो है, जिनकी वो भांजी हैं देवी जी, मरियम जी, तो वो भी उसके अंदर लपेटे में आ गए। तो अब वो ज़ोर ज़ोर से चिल्ला रहे हैं कि प्रजातंत्र खतरे में है। कोई बात नहीं, जिहाद करने से प्रजातंत्र खतरे में नहीं आता, लेकिन इससे आ जाता है। और दूसरी जो सबसे बड़ी घटना हुई, आज पूरी तरह से दिल्ली और नोएडा को दहला देने का प्रयास हुआ। और दिल्ली और नोएडा को, नोएडा को दहला देने का प्रयास भी किस प्रकार हुआ, वो लगभग 100 स्कूलों में, जी हाँ, स्कूल में 100 स्कूलों में ईमेल भेजे गए। और ईमेल भी जो है वो किसी रशिया के ईमेल से भेजे गए। वो जो भी ईमेल प्रोवाइडर था वो रशियन था, डॉट आर यू उसका कोड है। तो डॉट आर यू के ईमेल से लगभग 100 स्कूलों को ईमेल भेजे गए कि आपके यहाँ बॉम्ब रखा हुआ है। अब आप ये देखिए कि आप यदि 100 स्कूलों को इस प्रकार की धमकी भेजेंगे तो जो एसओपी है, जो स्टैंडर्ड ऑपरेटिंग प्रोटोकॉल, तो यही कहता है कि भाई आप सारे स्कूलों को तुरंत आप इवैक्यूएट कराएंगे और उसके बाद तलाशी लेंगे। तो मतलब एक प्रकार से पूरी तरह से दिल्ली पुलिस को, नोएडा पुलिस को एक दूसरे तरफ, दूसरी तरफ उनको डिस्ट्रैक्ट कर दिया गया। अब ये जो है, ये नहीं कहा जा सकता कि ये क्यों किया गया, क्योंकि कॉल तो होक्स कॉल थी, ये तो तय हो गया। लेकिन जो पत्र जो साथ में आया है वो कहा है कि हम सभी को जिहाद की आग में जला देंगे। अब जिहाद की आग में जला देना तो जायज़ ही है, क्योंकि साहब ये तो बड़ी किताब में लिखा ही हुआ है, और लिखा हुआ है उन्होंने कि भाई ये जो आपके थ्री पॉइंट वन फाइव वन उनकी जो कुरान की जो आयत है वो क्या कहती है? वो यही कहती है कि साहब के ये जो काफिर हैं इनको हम दोज़ख की आग में जलाएंगे, ये हमारे दुश्मन हैं, इनको दोज़ख की आग में जलाएंगे। तो वो दोज़ख की आग में चूँकि काफिरों को जलाना है तो भाई दिल्ली में और नोएडा में यदि सौ जगह पर बम रख भी दिए जाते हैं और वो बम फूट भी जाते हैं तो क्या समस्या है? ये अलग बात है कि ये हो सकता है, जैसा कि हमारा जो विचार है कि ये जो कार्यक्रम किया गया है ये पूरी तरह से एक ट्रायल रन था। ट्रायल रन ये था, ये चेक करने के लिए कि भाई कैसी तैयारी है, क्या अलर्ट है पुलिस, कितनी तेज़ी से रिएक्शन होता है। तो ये रिएक्शन तो बड़ा फास्ट हुआ, जो कुछ भी स्टेप्स लेने थे, बच्चों को निकालना था, ये सब करना था, ये तो बहुत तेज़ी के साथ हुआ। लेकिन दिल्ली और नोएडा को तो डिसरप्ट कर दिया इन्होंने पूरी तरह से, शहर में पैनिक भी फैला दिया। और ख़ास बात यह है कि उसके तुरंत बाद आम आदमी पार्टी वाले सौरभ श्रीवास्तव और हमारे कांग्रेस के प्रवक्ता वो तुरंत बाहर निकल आए और कहने लगे कि साहब कि ये जो है ये भारत सरकार की असफलता का, भारत सरकार की फेलियर का परिचायक है। तो भाई इससे तो संदेह और भी गहरा हो जाता है। संदेह गहरा ये हो जाता है कि यह कार्यक्रम क्यों किया जा रहा है। यह कार्यक्रम तो ऐसा लग रहा है कि कार्यक्रम कहीं ऐसा तो नहीं कि जानबूझ के किया गया हो। क्यों? क्योंकि भाई मोदी जी जा रहे हैं, प्रदेश प्रदेश घूम रहे हैं, प्रदेश प्रदेश घूम के ये कह रहे हैं कि आपको याद है कि यूपीए की सरकार में क्या होता था, बम फूटते थे, लगातार इधर उधर बम फूटते थे। जो व्यक्ति बाहर जाता था तो घर में लोगों को लगातार असहजता रहती थी, बार-बार फ़ोन करके पूछते रहते थे कि आप कुशल से तो हैं, क्योंकि लगातार ये डर बना रहता था कि कब कौन सा जिहादी कहाँ पर कब बम फोड़ देगा, और बम फोड़ भी देगा और उस पर यदि सज़ा भी मिलेगी तो ये सारे के सारे जो ये इकोसिस्टम वाले हैं वो सब आके और प्रदर्शन करने लगेंगे और रात में सुप्रीम कोर्ट को खुलवाएंगे ये कह के कि भाई ये तो एक इनोसेंट जिहादी है, ये बड़ा एक होनहार एक्टिविस्ट है। जी हाँ, एक्टिविस्ट ही कहते हैं, आपको पता है ना, वो गुरपतवंत सिंह पन्नू जो खालिस्तान का जो जिहादी है, आतंकवादी, उसको यूएस वाले जो हैं उसको एक्टिविस्ट कहते हैं, डिसेंटर कहते हैं। तो जिहादी भी जो है इन इकोसिस्टम वालों के लिए वो डिसेंटर और एक्टिविस्ट ही है। तो उनको ये बचाने में आ जाते थे। तो पूरा इस समय का एक सिस्टम बना हुआ था जिसमें उनके लिए कोई ज़्यादा रिस्क नहीं था बदमाशी करने के लिए, जिहाद फैलाने के लिए, बम डाल लगा के बम फाड़ने के लिए कोई समस्या नहीं थी। अब बहुत समस्या है, और समस्या क्या है कि ये इलेक्शन इशू है। नरेंद्र मोदी तो हर सभा में कहते हैं कि याद कीजिए, और हमारे दस साल में कहीं भी किसी भी प्रकार का कोई बम विस्फोट नहीं हुआ। एक हुआ, वो भी कब? वो भी हुआ बेंगलोर में, वो भी किसके राज में? कांग्रेस के राज में। यानी बम विस्फोट यदि हुआ भी तो वो कांग्रेस के राज में हुआ। जम्मू कश्मीर की बात अलग है, जम्मू कश्मीर का अलग सा कॉन्फ्लिक्ट जोन है, तो जम्मू कश्मीर और नक्सल वाली बात नहीं कर सकते। लेकिन आप ये देखें कि नक्सलियों को भी इस 2024 में आज तक सबसे बड़ा धक्का लगा है। नब्बे नक्सली मारे जा चुके हैं अब तक, नब्बे नक्सली। जरा कल्पना कीजिए आप, नब्बे नक्सलियों का सफाया हो गया, जिनमें से उनतीस एक बार मारे गए थे, जो आज तक का सबसे बड़ा एक्शन था। और कल आप जानते हैं कि कल नौ और मारे गए। तो ये चूंकि नरेंद्र मोदी का एक प्रकार से हम कह सकते हैं कि उनका यूएसपी है, तो ये पॉसिबल है, इसकी संभावना पूरी है कि ये जो कार्यक्रम किया गया है दिल्ली में, उस यूएसपी को चैलेंज करने के लिए, उस यूएसपी को चुनौती देने के लिए, उस यूएसपी को झूठा साबित करने के लिए संभवतः किया गया होगा। एक संभावना ये है। और दूसरी संभावना ये है कि ये वोट जिहाद जिसकी कल बात हो रही थी, उसी वोट जिहाद का ही एक अंग है। और आप जानते हैं कि ये सारे कार्यक्रम जो हैं वो बाहर से तय होते हैं, बाहर से इनका जो क्रोनोलॉजी है वो सेट की जाती है और वहीं से चलाई जाती है। तो ये जान लें कि जो सोरोस का जो इकोसिस्टम है वो पूरी तरह से लगा हुआ है कि किसी भी तरह करके नरेंद्र मोदी को चुनाव में हराना है। हरा नहीं पाएंगे ये बात अलग है, क्योंकि हमारी जो जनता है ना वो अलग मूड की है। अगर इस तरह की हरकतें और करेंगे तो फिर वो और जो है वो इनको चुनौती देते हुए और भी दमखम के साथ मैदान में उतरेगी। और जो लोग चुनाव बूथों के प्रति उदासीन हो गए हैं उनको भी ये लगेगा कि वाकई यदि कहीं ये धोखे से हो गया, जैसा कि प्रचारित किया जा रहा है इकोसिस्टम द्वारा कि पहले दो फेज में चूंकि वोटिंग कम हुई है तो इसलिए नरेंद्र मोदी हार रहे हैं।
इसीलिए कल जब फाइनल, जी हाँ, फाइनल आंकड़े जारी किए गए, फाइनल आंकड़े जारी किए गए, उसमें भी पोस्टल बैलेट नहीं है। तो जब फाइनल आंकड़े इलेक्शन कमीशन द्वारा जारी किए गए तो पता चला कि केवल पहले दो फेज में मिला के केवल तीन प्रतिशत की कमी है और इसमें भी पोस्टल बैलेट सम्मिलित नहीं है। तो पोस्टल बैलेट सम्मिलित हो जाएंगे तो ये ढाई प्रतिशत की रह जाएगी संभवतः। तो इसको देख के कल तन बदन में आग लग गई इनके सबके, और ये हल्ला करने लगे कि ये क्या हो रहा है, ये हमको जो है वो गलत बयानी की जा रही है, समय से क्यों नहीं बताया जा रहा है, इसमें ज़रूर ईएसआई की कोई गलत मंशा है। अरे भाई गलत मंशा क्या है यार, चार जून को काउंटिंग होनी है और चार जून के बहुत पहले आपको पहले दो फेज़ का फाइनल काउंट बता दिया गया, 66.14 परसेंट और 66.71 परसेंट। समस्या क्या है उसमें? 66 परसेंट बहुत होता है। ये याद करें 2014 का जो पोलिंग हुआ था उसके लगभग आसपास है। तो अचानक जो सारे कैलकुलेशन थे, जो सारे के सारे इसके ऊपर आधारित थे कि भाई पोलिंग परसेंटेज जो है वो छः परसेंट सात परसेंट कम हुआ है, वो एकदम से बिखर गए। और चूंकि वो कैलकुलेशंस बिखर गए तो आप देख रहे हैं वोट जिहाद भी हो रहा है और बम जिहाद की धमकी भी हो रही है। सावधान रहें, सावधानी हटी दुर्घटना घटी, और ये सावधानी चुनावी सावधानी रहनी चाहिए। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।